हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं तो ठीक हूँ। आप भगवान से दुआ करती हूँ कि आप सब भी ठीक होंगे। ये देखिए, मैंने ये है ना आंवला को थोड़ा सा उबाल लिया है, ठीक है। और मतलब दो मिनट के लिए ही उबाला था, ज़्यादा नहीं उबाला। उबलते हुए पानी में इसको डाल दिया और दो मिनट के लिए इसको उसी पानी में छोड़ दिया है। उसके बाद ये देखिए, ये आसानी से ये इसकी पीसेस निकलने लगे हैं। ये मतलब इसकी जो फाक होंगी वो आराम से निकल जाएंगी, ये देखिए। ठीक है जी, अब हम सारा आंवला ऐसे ही काट लेंगे। और उसके बाद क्या गया, मैंने साबुत ले लिया है धनिया, इसको थोड़ा सा कूट लूँगी मैं, एक पन्नी में डाल के इसको ऐसे कूट लेना। उसके बाद तेल गरम हो चुका है। तेल इतना गरम करके ठंडा करना है अपने सरसों का, और सरसों के तेल में ही बनाना इसे। और उसके बाद इसमें डाल देना जीरा, अजवाइन थोड़ी सी, और इसके बाद डाल देना ये उबला हुआ आंवला, और इसमें थोड़ा सा धनिया डाल के, जैसे जो कूटा था धनिया वो भी डालना है। फिर इसमें आंवला डाल देना और इसको अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करना मतलब इसको पाँच मिनट तक अच्छे से मिक्स करना है, जब साथ साथ ही भुन भी जाएगा। ठीक है, इसको भुन अगर अच्छे से भून लोगे ना तो फिर है ना ये अच्छे से थोड़ा सा और गल जाएगा और ये खाने में स्वाद भी लगेगा। तो इसलिए इसको ऐसे मिक्स करते जाना है और ये साथ साथ भुनता भी रहेगा। ये देखिए हैं। और खाना बनाने में लापरवाही ना करें और जल्दबाजी भी ना करें, और थोड़ा टाइम दे खाना बनाने के लिए, और उससे है ना वो चीज़ स्वादिष्ट बनती है। और जल्दबाजी में खाना बनाओगे तो ज़्यादा टेस्ट नहीं आएगा और खाना भी बेकार बनेगा। तो इसलिए आपने तसल्ली से ये करना। ये मत बोलना कि वीडियो इतनी लंबी हो जाती है तो उसके लिए हम इतना नहीं देख सकते। नहीं नहीं, अगर कुछ चीज़ सीखनी है तो उसमें थोड़ा टाइम लगेगा। तो इसलिए मैंने इसको अच्छे से कर लिया मिक्स। और एक मसाला बना के तैयार किया हुआ मैंने, इसमें लाल मिर्ची, हल्दी, गरम मसाला और धनिया पाउडर है, और इसमें नमक भी है, और थोड़ा नमक हम ऊपर से भी इसमें डाल देंगे। और ये देखिए इसमें हल्दी नहीं है, हल्दी हम अलग से डालेंगे। और ये मसाला मैंने डाल दिया, इसमें मैंने डाल दी हल्दी है, और इसमें थोड़ा नमक और डाल देंगे। और इसको अब इस मसाले के साथ करेंगे मिक्स। इसको भी अच्छे से मैं मिक्स कर लेंगे ये, और भूनते ही रहेंगे, लेकिन मंदी गैस पे भूनना है इसे। और ये खाने में तो बहुत टेस्टी और स्वादिष्ट बनता ही है, और आपकी सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है। आप इसकी चार पीस खाओगे तो आप देखना आपकी सेहत में कितना सुधार आ जाएगा, और जो भी कमी होगी आपके शरीर में ये आंवला कमी को पूरी कर देगा। और ये देखिए, और इतना खट्टा भी नहीं लगता है ऐसे बनाने से। और इसको आपने क्या करना है, रोटी के साथ ऐसे ही खा लेना है, और मतलब आपकी मर्ज़ी, जैसे मर्ज़ी खाओ। मैं तो ऐसे बता रही हूँ रोटी के साथ, मतलब मेरा कहने का मतलब है कि एक फाक उठानी है, उसको काट के ऐसे ही खा लेना है। बहुत टेस्टी और स्वादिष्ट बन के तैयार हो गया ये आंवले का अचार। दोस्तों अगर मेरी वीडियो आप लोगों को पसंद आती है तो लाइक और सब्सक्राइब करें और शेयर भी ज़रूर करें, और मेरे को कमेंट।